hello dear pharma student welcome to gdc pharma jobs ایم's फार्मक्री सड्वक्स अन्हीं बहुत बहुत कांग्रेटुडेशन क्योंकि उनका जो रिसेल्ट है वह आ कुर्फे रहने वाला है रिसेल्ट क्या है कट टफ कौन कौन स्टुडेंट सेलेक्ट हुए हैं कभ है इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सारे चीजों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में जैसे आप इस लिंक पे जाएंगे जिसका आपको लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा देन आपको फर्स्ट में मिल जाएगा आज का अभी का ही नोटिफिकेशन है जिसे हम आपको प्रवाइट कर रहे हैं यहाँ पर आपको बस डाउनलोड में जाना है दिया गया नॉन फेकेलिटी की जो इग्जामनेशन हुई थी इसका रिजल्ट अब आ चुका है तो जैसे इस वेब साइट में आपको यह जो रिजल्ट है तेरा बारा से लेकर बाइस बारा तक की जो रिजल्ट है वो इसमें अवलेबल रहेगी यहाँ पर चलिए हम बात करेंगे फार्मासिस्टे ग्रेट टूकी जो वेकेंसी आई थी इनका इसामनेशन हुआ था अब इनका जो टाइम है यह देख सकते हैं बारा पीएम दिया गया है ठीक है अपडेट टाइमिंग की बात करेंगे वेन्यू की बात करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं मेडिकल कॉलेज बिल्डिंग गेट नमबर फाइब एमस रायपूर में रहने वाला है इनका इंटर्विव का जो वेन्यू है ठीक है अब देख लीजे सारी चीज़ यहां पर दी गई है और साथ ही साथ आप देख पाएंगे सभी का जो टाइमिंग है वो भी अलग-अलग है तो यहीं इसी पीडिएफ में आप डाउनलोड करके जरूर से इसे चैक कर लीजिएगा ठीक है अब चलिए चलिए कि कौन कौन से स्टुडेंट यहां पर सेलेक्ट हुए है आपको किस प्रकार से फार्मसिस के दिए हम बात करें तो कैसे चेक कर पाएंगे तो आपको ज़स्ट थोड़ा नीचे जाना होगा ठीक है यहां पर आप देख पाएंगे फार्मसिस ग्रेट टू की रिजल् ठीक है तो सभी स्टुडेंट को बिग कॉंग्रेचुलेशन बहुत ही अच्छी यहां पर न्यूज आई हुए कि आप सभी का सेलेक्शन देखिए जो भी स्टुडेंट जिनका सेलेक्शन हुआ है उनको बहुत ही कॉंग्रेचुलेशन ठीक है और जिनका नहीं भी हुआ उ तो इसी प्रकार से एक्जाम को क्लियर करते जाएए, all the best and congratulations.